दोस्तों, मैं आज आपको भोजपुरी की सुपरस्टार Amerpali dube के बारे में बताने जा रही हूँ। मेरा नाम मुस्कान नमस्ते। ये वो अभिनेत्री है जो कि आज भोजपुर के हर दिल में बसी है। अगर किसी फिल्म में दुबे का नाम भी डाल दिया जाए तो पहले से ही फिल्म सुपरहिट मानी जाती है। Amerpali dube का जन्म 11 जनवरी उन्नीस सौ सतासी में उत्तर प्रदेश के जिले गोरखपुर में हुआ। वो अपने दादा के साथ मुंबई में रहती थी। आम्रपाली ने अपनी पढ़ाई भवन कॉलेज मुंबई से किया है। आम्रपाली बचपन से ही एक डॉक्टर बनना चाहती थी, पर वो पढ़ने में कोई खास तेज नहीं थी। उसने धीरे धीरे ऑडिशन देना शुरू कर दिया। आम्रपाली ने फिर ऑडिशन देना शुरू किया। फिर अचानक से आम्रपाली को टीवी सीरियल में आने का मौका मिला। उन्होंने अपनी पहली सीरियल में काम किया, सात फेरे। उसके बाद आम्रपाली ने मेन रोल पर सेलेक्ट हो गई और काम करने लगी। वो धीरे धीरे टीवी सीरियल की सुपरस्टार बन गई। अब आम्रपाली को पूरी दुनिया जान गई थी। काफी सफलता मिल गई थी आम्रपाली को पहले सीरियल से ही। अब उन्होंने 2009 में माया सीरियल में नजर आई। 2010 में रेहना है तेरी पलकों की छाँव में। उसके बाद तीन सीरियल में उन्होंने काम किया। मेरा नाम करेगी रोशन, हंटेड नाइट, इमोशनल अत्याचार। उसके बाद आम्रपाली को टीवी में सफलता तो मिली ही थी। अचानक से उनकी मुलाकात bhojpuri सुपरस्टार दिनेश लाल यादव से हुई। उसके बाद पूरे भारत में धमाल मचाने वाली फिल्म आई निरहुआ हिंदुस्तानी। उस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस से लेकर लोगों के दिल में तहलका मचा दिया। उस फिल्म ने दिनेश लाल यादव को भोजपुरी का आमिर खान बना दिया। लोग कहने लगे कि सबसे अच्छी फिल्म सिर्फ दिनेश लाल की ही होती है। उसके बाद तो आम्रपाली ने दिनेश लाल की किस्मत ही बदल डाली। आम्रपाली भी भोजपुरी से लेकर पूरे इंडिया तक टॉप की कलाकार बन गई। अब भोजपुरी में सबसे टॉप की अभिनेत्री आम्रपाली ही मानी जाती है। उनकी लगातार आ रही फिल्म लिस्ट देखिए। हाल ही में बीफा इंटरनेशनल अवार्ड से आम्रपाली को सम्मानित किया गया है। अगर आप और फेमस लोगों की लाइफ जानकारी लेना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।